असलाम उलेकुम डियर फ्रेंट्स कैसे आप सब मैं असमान जूम आज के इस वीडियो में हम देखेंगे महा टीटी 2021 जो 10 अक्टोबर को होने वाला एक्साम है उसमें पेपर फॉर्स्ट और सेकेंड वैसे पेपर फॉर्स्ट में तो कंपल सरी यही कोशन है मैच के लिए हम देखेंगे रियाजी के लिए देखेंगे देखेंगे फ्रेंट्स मैंने उर्दू और इंग्लिश मीडियम दोनों के ही लिए ये एक सेम वीडियो बना दी हूँ जिसमें पहले उर्दू में कोशन है और बाद में इंग्लिश मीडियम वालों के लिए इंग्ल और नुकसान प्रॉफिट और लॉस पर फॉर टाइप के कोशन है जिनमें से हम दो टाइप यहाँ पर लेंगे और उनकी शॉर्टकट ट्रिक्स के साथ लेंगे तो 2013 का यह कोशन था कि एक सेल्समेंट को एक शेय की फरुखत पर चार फीसद नुकसान होता है उसे उसमें 550 का इजाफा होता है तो उसे 6 फीसद का नफ़ा हसिल होता है तो उस शेय की असल खीमत क्या होगी देखिए फ्रेंज, ये 2013 का कोशन है, इसे दो तरीखे से आप सॉल कर सकते हैं, दोनों ही शॉटकट है, एक फॉर्मुले से कर सकते हैं, जापते से कर सकते हैं, और एक विदाउट फॉर्मुला, बगर किसी जापते से कर सकते हैं, दोनों ही तरह से हैं, तो मैं आपको बता दे कि असल पिम्र मसावी होती एक जो इधाफा किया आधा जितना भी एधाफा किया गया जैसे कि यहां पर पाहस सो पैचास रुपए का इधाफा किया गया और नफ़ा दोनों भी जो नफ़ा है नुकसान जो परसंटेज में दिया है देखिए नफ़े का परसंटेज फीसदी नफ़ा जमा फीसदी नुकसान जरब 100 बस इतना करना है हमको अब देखिए इजाफा कितने का किया गया 550 का किया गया अब नफ़ा देखिए पहले क्या दिया गया है चार फीसदी नुकसान तो चार जमा उसके बाद कितना है नफ़ा छे फीसदी नफ़ा यानि के छे जरब 100 अब ये हो जाएंगे पास सो पचास बटे दस जरब सो ये ये सीफर कड़ गया अब पचपन को सो से जरब दीजिए फाइफ फाइफ जिरो जिरो यानि के असल खीमत क्या थी उसकी असल खीमत थी उसकी पाच हजार पास सो ये एक तरीख है इससे भी एक शॉटकट मेटट है तो मैं एक ही बता रही जापते के थुरू तो इसलिए ये एक है और एक दूसरा भी है तो अब यही चीज हम इंग्लिश मीडियम वालों के लिए करते हैं असेल्समें अक्योर लॉस ओफ फॉर पर्संट ओन दे सेल अफ एन आइटम एन इंक्रीज ओफ फॉफिफिटी एंड प्रॉफिट ओफ उफ इसफ पर्संट वाट विल बी दा एक्ट्वल वैल्यू ओफ ता आइटम 2013 में पूछा गया था कि एक सेल्समें है उसने अपनी उसने एक अपनी एक आइटम को उसने क्या क्या बेच दिया तो उसे हुआ फॉर फॉर पर्संट का उसे क्या हुआ लॉस हो गया अगर वह इंक्रीज कर देता है प्राइस कितना फाइफ फिफिटी तो उसे इंक्रीज प्राइस यह इसे ठीक से चलता नहीं है इंक्रीज प्राइस फिर परसंटेज आप लेंगे जो भी प्रॉफिट का दिया गया है प्रॉफिट प्लस लॉस परसंटेज जो भी लॉस परसंटेज है और इनको मल्टिप्लाइ करेंगे हंडेट से अब देखें इंक् करें तो प्रॉफिट का परसंटेज कितना है प्रॉफिट का परसंटेज है 6 तो 6 फ्लस लॉस का परसंटेज कितना दे गया है 4 तो 4 into 100 यह 100 हो गया यह 550 upon 10 into 100 अब यह 0 से 0 कड़ गया तो बचा क्या 55 तो मल्टिप्लाइ करना है 55 और 100 को मल्टिप्लाइ करें तो 5500 तो असल प्राइस क्या था उसका 5500 रुपीज यह है इसका तरीखा सॉल करने का इसका मैथर एक और देखते हैं हम कोशन जो आया था 2014 में पहले उर्दू मीडियम वालों के लिए फिर इंगिश मीडियम वालों के 12 अशिया की फरोग खीमत 15 अशिया के खीमत खरीद के मसावी है तो इस कारोबार में कितना नफ़ा या नुकसान हुआ यानि कि 12 चीज़े आपने फरोग करें तो वो 15 चीज़ों की खरीद खीमत के मसावी है तो इसमें आपको प्रॉफिट हुआ या नुकसान हुआ और वो नफ़ा कितना हुआ, या नुकसान कितना हुआ, तो option में न, इसके direct ऐसे लिख कर नहीं है, कि इतना नुकसान सिफ परसंटेज में दिया गया है, 2014 का paper आप निकाल के देखिए, अब देखिए, इसमें क्या करते हैं, कि दो value दी गई है न, तो दो चीजों का फर्ख, दोनों values क दोनों खीमत का फर्ख, उनका फर्ख, फिर फरोखत खीमत, फरोखत खीमत, जरब सौफ, देखिए, अब फर्ख किसका, बारा और पंदरा, यानि के 15 माइनस 12, पंदरा मनफी बारा, और खीमत खरीद क्या है, देखिए, उन्होंने बोले, बारा अश्या की, फरोखत खीमत, हमें खीमत खरीद नहीं, फरोखत होना, तो बारा अश्या की फरोखत खीमत, तो कितने बारा की, तो बारा जरब सौफ, बस इतना करना है, अब ये 15 माइनस 12, पंदरा में से बारा निकाले, तो बचे 3, बटे 12, जरब 100, बस इतना ही करना है, 3, 1, 3, 3, 4, 12, और हमें पता है कि 1, 4 का मतलब क्या होता, 1, 4 का मतलब होता है, 25, 25, 25, और यहां पे जरब 100 है, यानि के परसंटेज, 25, 25, 25, 25, आपको पता है न, कि मैं यहां लिखती हूं, कि 1 by 2 परसंट यानि के कितना, 50 परसंट, ये कुछ-कुछ चीज़े याद रख लेना, 1 by 4 परसंट यानि के कितना, 25 परसंट, ये याद रख के रख लेना, और पुरा 1 परसंट यानि के क्या, 100 परसंट, ये इतनी 3 चीज़े याद रख लेना, तो 1 by 4 या आप इसको डिवाइट करके देखिए, एक बटे 4 जरब 100 करके देखिए, 25 आ जाएंगा, तो 25 परसंट, 25 परसंट इसमें या तो नफा हुआ या 25 परसंट का उसको नुकसान हुआ, तो ये थिया इसका तरीखा सॉल करने का, ये ही चीज़ को हम इंग्लिश में करते हैं, इंग्लिश मीडियम वालो के लिए करेंगे, अब इसको हम, अरे, स्लाइट आगे नहीं जाएंगे, अब ले पर्चेस प्राइस और 15 इंग्लिश में जाएंगे, और किसके एकवल है, कि जितना पर्चेस किये थे उनने कुछ आइटम को, उसके एकवल अगर ऐसा बताता, तो ये एक कोशन इस टाइप का ता, तो हमें क्या देखना है, हमें देखना है, जो भी वैलिउस दी गई है, उ उनका डिफरेंस लेना है, और सेल प्राइस, सेल प्राइस, हमें यहाँ पर सेल प्राइस से डिवाइट करना है, और इंटू हंडेट कर देना है, डिफरेंस कितना दिया गया है, 15 माइनस 12, यानिके 15 आइटम और यहाँ पर 12 आइटम की बादी, 15 माइनस 12, सेल प्राइस क्य 12 इंटू 100, अब 3 बंजा 3, 4 जा 12, यानिके 1 बाइ 4 इंटू 100, अब 1 बाइ 4 परसंट यानिके क्या, 1 बाइ 4, 25 परसंट, और ये कैसे आया, देखिए, 100 बाइ 4, आप जब डिवाइट करेंगे, तो 4, 1 जा 4, 4, 2 जा 8, 4, 2 जा 8, 2 बचे, तो 4, 5 जा 20, तो ये हो गया 25 परसंट, या आप और भी याद रख सकते हैं, के 1 बाइ 2 यानिके 50 परसंट, 1 बाइ 4 यानिके 25 परसंट, तो ये भी याद करके रख लेना आप, तो ये थी इन लोगों के करने का तरीखा, जो एक्जाम में रिपीट होते हैं, ये कोशन, प्रॉफिट और लॉस, नफर नुकसान के, और दो कोशन है इस टाइप के, जो होते हैं रिपीट, तो फ्रेंस, मैंने एक एकी तरीखा बताई हूँ, उसमें से शॉर्ट कट का, अ आसर इंस्टिट्यूट से, आप उसमें एडमिशन ले सकते हैं, पेपर फर्स्ट के लिए, आल सब्जेक्ट आपको कराए जाएंगे, विट पेपर अनेलिस, पीडिए भी प्रोवाइट की जाएंगे, और पूरा टोटल पेपर भी सॉल्ट करवाए जाएंगे, पूरे 9 अ ज्यादा से ज्यादा शेयर केजिए अपने फ्रेंड्स को, टेक केर, अल्ला हफीज